तेरे सारे रंग ओढ़ के डंग ओढ़ के तेरा हुआ मैं सबको छोड़ के ओ।
हाय फ्रेंड्स, आज की इस video में हम कुछ इस प्रकार से ट्रेंडिंग video editing करने वाले हैं, जैसा कि आप video के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस प्रकार का video बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको video को एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ। तो फ्रेंड, इस video को हम बनाएंगे kinemaster के अंदर। तो चलिए फ्रेंड, एडिटिंग के लिए अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हम 16.9 का रेशियो लेंगे। लेने के बाद नीचे के साइड में क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने बैकग्राउंड इमेज को ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर आपको इमेज वाले सेक्शन में जाना है एंड यहाँ से आपको किसी भी एक कलर के इमेज का सिलेक्शन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हो, कुछ इस प्रकार से जितने सेकंड का आप बनाना चाहते हो कुछ इस प्रकार से इसके ड्यूरेशन को बड़ा कर लेना है। ऊपर के साइड में कलर में जाना है। कलर में जाने के बाद यहाँ पर आप जैसा कलर रखना चाहते हो वैसा कलर आप यहाँ पर रख सकते हो। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको कलर थोड़ा सा हल्का ही रखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डन कर देना है और स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। और यहाँ से हम एक स्टेप बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर इस साइड में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कैप्चर एंड सेव कर लेना है, कुछ इस प्रकार से इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना हम फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे मीडिया में और यहाँ से अपने फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर आप चाहो तो अपना फ़ोटो भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फ़ोटो को ऐड कर लिया है। अब यहाँ से हमें कट कर देना है। उसके बाद जो इसका साइज़ हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से। अब जूम करने के बाद लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ पर जो इसका ड्यूरेशन है उसे खींचकर यहाँ पर हमें video के एंड तक कर लेना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम दोबारा से लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे मीडिया में और यहाँ पर अपने कैप्चर वाले फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद ऊपर के साइड से कट कर देना है। उसके बाद इस फोटो को हमें कुछ इस प्रकार से रोटेट कर लेना है। रोटेट करने के बाद थोड़ा सा नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें क्रॉपिंग में आना है और इसकी मैस्क को इनेबल कर देंगे और इसकी फ़ायदर को हमें कुछ इस प्रकार से 50 पर कर लेना है। अब करने के बाद क्या करना है, यहाँ पर इस फोटो की साइज़ को थोड़ा सा बैक आएंगे और इस फोटो की साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। जूम करने के बाद लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड से ऐसे ऐसे करके सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ पर जो इसका ड्यूरेशन है उसे खींचकर हमें video के एंड तक कर लेना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना एक ट्री का पीएनजी photo ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे मीडिया में और यहाँ से अपने पीएनजी फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने भी फोटोज़ और वीडियोज़ का यूज़ करूँगा उनका सबका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने ट्री को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद ऊपर के साइड से कट कर देना है। कट करने के बाद क्या करना है, आपको इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। अब जूम करने के बाद लाना है हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड से इसे ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। और जो इसका ड्यूरेशन है उसे खींचकर यहाँ पर हमें video के एंड तक कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर हम कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर हम जाएंगे लेयर में। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे मीडिया में और यहाँ से अपने एक लिरिक्स video को ऐड कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड मैं यहाँ से अपने लिरिक्स video को ऐड कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने लिरिक्स video को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद ऊपर के साइड से कट कर देना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा आगे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करना है ताकि थोड़ा हमारा जो टेक्स्ट है वो प्रॉपर रूप से दिखने लगे। थोड़ा सा नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हम आ जाएंगे, देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पर ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर इसे हमें मल्टीप्लाई कर देना है एंड इसकी साइज़ को हम कुछ इस प्रकार से छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है। अब सेट करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ से हम बैक आ जाएंगे, देख सकते हो फ्रेंड। बैक आने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से ट्री को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसे हमें ब्रिंग टू फ्रंट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम दोबारा से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड इसमें अपना हार्ट का स्टिकर ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर हम जाएंगे लेयर में। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें आ जाना है, देख सकते हो फ्रेंड स्टिकर में। तो यहाँ पर मैं एक स्टिकर को पहले से डाउनलोड करके रखा है, देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पर बी माइन है, इसी करके है, इसी को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको इस ऊपर वाले बॉक्स में क्लिक करना है, यहीं से आपको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड इस वाले फोल्डर को ओपन कर लेते हैं और यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से इस वाले हार्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद इसे हम थोड़ा सा रोटेट करेंगे। रोटेट करने के बाद इसकी साइज़ को थोड़ा सा छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से आपको अच्छे से सेट कर देना है। और जहाँ पर जो इसका ड्यूरेशन है उसे खींचकर यहाँ पर हमें video के एंड तक कर लेना है। अब हम फ्रेंड्स इसमें अपना एक पार्टिकल video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे मीडिया में और यहाँ से अपने पार्टिकल video को ऐड कर लेते हैं। तो एक बार मैं फिर से आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने भी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ का यूज़ करूँगा उनका सबका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने पार्टिकल video को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है, देख सकते हो फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन में आना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। उसके बाद यहाँ तो हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद थोड़ा सा और नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हम आ जाएंगे ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर हमें इसे स्क्रीन कर देना है और यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब हम फ्रेंड्स में अपने एक बटरफ्लाई इफेक्ट ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे मीडिया में और यहाँ से अपने बटरफ्लाई इफेक्ट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने बटरफ्लाई इफेक्ट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद ऊपर के साइड से यहाँ से हमें कट कर देना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद थोड़ा सा नीचे के साइड में आएंगे तो स्प्लिट स्क्रीन में आना और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे, थोड़ा सा और नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हो फ्रेंड आ जाएंगे क्रोमा की में और इसे हमें इनेबल कर देना है।
उसके बाद यहाँ से हमें इसे थोड़ा सा अच्छे से एडजस्ट कर लेना है एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब हम फ्रेंड्स अपना एक फ्रेम ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे मीडिया में और यहाँ से अपने फ्रेम को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फ्रेम को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद ऊपर के साइड से कट कर देना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद थोड़ा सा नीचे के साइड में आएंगे तो ऊपर ही आपको यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन मिल जाएगा। इसमें आने के बाद यहाँ पर मैं सेकंड वाले बॉक्स को सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से हम बैक आएंगे कुछ इस प्रकार से और यहाँ पर जो इसका ड्यूरेशन है उसे खींचकर यहाँ पर हमें video के एंड तक कर लेना है। तो फ्रेंड हमारा video कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको video को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा video कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और नीचे के साइड में सेव एज video पर क्लिक कर देना और आपका video सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।